Hello friends, welcome to innovative classes. Friends, आज हम लोग हिंदी में उपसर्ग और प्रत्यय पढ़ने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं उपसर्ग और प्रत्यय किसे कहते हैं। ठीक है, तो देखिए उपसर्ग क्या होता है। उपसर्ग उस शब्दांश को कहते हैं जो किसी शब्द के पहले जुड़कर शब्द का अन्य विशेष अर्थ प्रकट करता है। इसका मतलब क्या है कि कोई शब्द में अगर कोई भी शब्द है और उससे पहले कोई और शब्द लग जाता है और उसका अर्थ अलग हो जाता है, ठीक है, उसका मीनिंग चेंज हो जाएगा, तो उसको हम लोग जो पहले लगा जो शब्द उसको हम लोग उपसर्ग कहेंगे। जैसे यहाँ पे देखिए अपमान में यहाँ पे एक शब्द था मान, मान से पहले लगा दिए अप, ठीक है, तो मान का मतलब होता है किसी का सम्मान करना, और जब अप लगा दिए मान में तो अपमान, ये बिल्कुल उल्टा हो गया, ऑपोजिट हो गया। अपमान का मतलब क्या होता है, बेइज्जती करना, ठीक है, यानी कि यहाँ पे उपसर्ग क्या है, अप है, ठीक है, ये जो अप है ये उपसर्ग है। इस तरह से नेक्स्ट वाला में देखिए अतिरिक्त, अतिरिक्त यहाँ पे रिक्त एक शब्द है, इससे पहले लगा दिए अति, अति क्या है, उपसर्ग है। रिक्त मतलब क्या होता है, खाली जगह, उसमें लगा दिए अति, इसका मतलब क्या हो गया, अतिरिक्त मतलब एक्स्ट्रा, कोई नया शब्द हो रहा है, नया मीनिंग आ रहा है, तो ऐसे ही शब्दों को हम लोग उपसर्ग कहेंगे जो शुरू में लगा, ये पूरा उपसर्ग नहीं है, यहाँ पे जो सिर्फ शुरू में लगा है जैसे अति, सिर्फ ये उपसर्ग है, ठीक है। जैसे इसमें नेक्स्ट वाला में देखिए असफल, इसमें सफल था एक वर्ड, उसमें अ लगा दिए तो अ क्या है, उपसर्ग, अर्थ अलग हो गया। सफल का मतलब होता है सक्सेस, असफल मतलब उल्टा उसका होता है, ठीक है, फेलियर। देखिए अनुशासन, शासन एक वर्ड है, इससे पहले अनु लगा दिए, अनुशासन हो गया, तो ये अनु जो है ये क्या है, उपसर्ग है, मतलब उपसर्ग हमेशा पहले लगता है, ठीक है। अवगुण, इसमें देखिए गुण से पहले अव लगा दिए, अर्थ अलग हो गया, ठीक है, इसका ऑपोजिट वर्ड बन गया, उल्टा शब्द बन गया, विलोम शब्द, तो ये क्या हो गया, अव जो है ये उपसर्ग है। इस तरह निरोग, निरोग में देखिए रोग, रोग से पहले नी लग गया, तो देखिए इसका अर्थ उल्टा हो गया। रोग मतलब क्या होता है, बीमारी, निरोग मतलब जब बीमारी ना हो, तो अर्थ अलग हो जा रहा है, तो यहाँ पे नी उपसर्ग है। इस तरह देखिए जन में परि लगा है तो ये परिजन हो गया, तो एक जन का मतलब कोई इंसान होता है और परिजन मतलब क्या होता है, कोई संबंधी, रिलेटिव होता है। तो इस तरह से अर्थ अलग हो जाना, ठीक है, अर्थ अलग होना चाहिए।
यहाँ पे ग्राम, ग्राम का मतलब गांव होता है, इसमें सम लग गया। देखिए इसमें संग्राम है, इसको सम जोड़ ग्राम बोलते हैं, ठीक है, मतलब यहाँ सम लगा है तो ये सम जो है ये क्या है, उपसर्ग है, ठीक है। इस तरह दुर्बल, इसमें दूर और बल दो चीज़ से मिलके बना है, तो बल से पहले दूर लग गया है, इसका मतलब ये जो दूर है ये उपसर्ग है। बल का मतलब ताकत होता है, दुर्बल मतलब कमजोर होता है, अर्थ अलग हो जाता है ना, तो इसी को उपसर्ग कहा जाता है, ठीक है। उपसर्ग समझ गए। अब हम लोग प्रत्यय समझते हैं क्या होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, प्रत्यय जो है ये उपसर्ग का उल्टा है, ठीक है। उपसर्ग क्या होता है, पहले लगता है किसी शब्द से, और प्रत्यय जो है किसी शब्द के अंत में लगता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे परिभाषा क्या लिखे हैं, तो देखिए प्रत्यय उस शब्दांश को कहते हैं जो किसी शब्द के अंत में जोड़ कर, जोड़ कर नहीं या जुड़ कर होगा, ठीक है। यहाँ पे मिसप्रिंट हो गया है, यहाँ पे जुड़कर होगा, तो जुड़कर उस शब्द का भिन्न अर्थ प्रकट करे, ठीक है, उसी के जैसा अर्थ अलग हो जाएगा, ठीक है। लेकिन ये क्या होता है, प्रत्यय ये अंत में किसी शब्द के अंत में लगता है और उपसर्ग किसी शब्द के पहले लगता है। जैसे अब यहाँ पे देखिए ऐतिहासिक, इसमें क्या है, इसमें दो शब्द है, एक इतिहास और एक इक। इतिहास में इक जोड़ दिए तो ऐतिहासिक हो गया, ठीक है। इसमें लास्ट में क्या जुड़ा हुआ है, इक, तो इक क्या है, प्रत्यय है, क्योंकि अंत में जुड़ा हुआ है, ठीक है। इतिहास और ऐतिहासिक दोनों में अंतर है, ठीक है, दोनों शब्द का अर्थ अलग होता है। इस तरह देखिए राष्ट्रीय, राष्ट्रीय में राष्ट्र जोड़ ईय, ठीक है, इसमें जो ईय जुड़ा हुआ है ये क्या है, एक प्रत्यय है। राष्ट्र में ईय जोड़ दिए तो राष्ट्रीय हो गया। इस तरह से ये एक नया शब्द बन गया, ठीक है। इसमें देखिए दयामय, दया प्लस मय, दया में मय जोड़ दिए हैं तो क्या हो गया, दयामय, ठीक है। तो यहाँ अंत में मय जोड़े हैं तो ये क्या हुआ, प्रत्यय हुआ। मानवता, देखिए मानव में ता जोड़े हैं तो ता क्या हुआ, ता एक प्रत्यय हुआ। देखिए पूज्य, पूज्य में पूज जोड़ य, ठीक है, यहाँ पे सिर्फ क्या है, य, तो यहाँ पे क्या हो गया, जो य है ये एक प्रत्यय है, ठीक है। इस तरह शक्ति, इसमें शक जोड़ ती, यानी ती लास्ट में जुड़ा हुआ है, ठीक है, तो यहाँ पे जो ती है ये प्रत्यय है। तो ठीक है फ्रेंड्स, समझ गए क्या होता है उपसर्ग और क्या होता है प्रत्यय। ठीक है फ्रेंड्स, वीडियो अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दें, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को भी शेयर कर दें। Thank you.